आज की इस वीडियो में मैं मिर्ची के अचार की रेसिपी शेयर करूँगी। मिर्ची का अचार बहुत जल्दी बनेगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा। एक अलग तरीके से मैं बता रही हूँ, इसे बनाइएगा, बहुत पसंद आएगा। तो सबसे पहले मिर्ची का अचार बनाने के लिए यहाँ पर लिया है 500 ग्राम मिर्ची। मिर्ची को धो लीजिए और पानी पोंछ दीजिए अच्छे से और इसका डंठल तोड़ लीजिए। अब मिर्ची को काट लेंगे हम। तो कैंची की सहायता से मिर्ची को काट लीजिए या फिर चाकू से भी काट सकते हैं। जैसे काटना है गोले या लंबाई से काट सकते हैं। तो यहाँ पर मिर्ची काट करके मैंने तैयार कर लिया है। अब छोटे वाले पतले वाले मिर्ची में बहुत सारे बीज होते हैं, तो इसके बीज हम रिमूव कर देते हैं, निकाल देते हैं। तो एक सरफेस पर डाल लीजिए और बेलन से इसे दबा दबा करके क्रश कर लीजिए। इसमें जो बहुत सारा बीज है वो कम हो जाएगा और मिर्ची भी हल्का सा क्रश हो जाएगा। फिर खट्टा और मसाला जो हम डालेंगे इसके अंदर चला जाएगा और बहुत ही टेस्टी अचार बनेगा। तो इस तरीके से बेलन से हल्का हल्का दबा दीजिए। अब इस तरीके की छन्नी ले लीजिए और उसमें सारे मिर्ची को डाल दीजिए और हिला करके सारे बीज निकाल दीजिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे बीज मिर्ची के निकल गए हैं। अब मिर्ची में से बीज कम हो गया, मिर्ची का तीखापन भी कम हो गया है। अब मिर्ची को एक बाउल में शिफ्ट कर लेंगे जिसमें हमें अचार मिक्स करना है। तो यहाँ पर एक बाउल में रख लिया है मैंने और इसके लिए मसाले तैयार कर लेते हैं। एक पैन में डालेंगे दो चम्मच सौंफ। सौंफ की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा लेना, एक चम्मच जीरा और एक चम्मच मेथी। मसाले को चलाते हुए भून लीजिए, बहुत ज़्यादा जलाना नहीं, हल्का सा मसाले को रोस्ट करने लगे। जब चिटकने की आवाज़ आए फिर इसमें गैस का फ्लेम ऑफ करके एक चम्मच पीली सरसों और एक चम्मच काली वाली राई डाल दीजिए। गरम पैन में चला दीजिए, मसाले गर्म हो जाएंगे। जब ठंडा हो जाए तो मिक्सी के जार में डाल करके इसको पीस के तैयार कर लीजिए। एक बर्तन में हंड्रेड ग्राम लगभग सरसों का तेल लेंगे और गर्म होने रख देंगे। तेल में जब धुआं निकलने लगे, अच्छे से गर्म हो जाए तो गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए। तेल को चूल्हे से हटा लीजिए और गरम तेल में एक चम्मच कलौंजी डाल दीजिए, एक चम्मच अजवाइन डाल दीजिए, आधी चम्मच हींग डाल दीजिए और अच्छे से मसाले को तेल के अंदर मिक्स कर दीजिए। जैसे जैसे तेल ठंडा होगा मसाले का फ्लेवर निकलेगा और मसाला पक भी जाएगा, इसका कच्चापन भी दूर हो जाएगा। अब मिर्ची के अंदर डाल लेते हैं नमक। 500 ग्राम मिर्ची है, लगभग 50 ग्राम मैंने नॉर्मल नमक और एक चम्मच काला नमक डाला है, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए और एक नींबू निचोड़ देंगे। नींबू की जगह पर अमचूर पाउडर दो चम्मच या फिर 50 ग्राम विनेगर भी डाल सकते हो। मैंने नींबू का इस्तेमाल किया है। अब पीसे हुए मसाले को डाल देंगे। पहले नमक और मसाले को नींबू को मिर्ची के अंदर मिक्स कर देंगे।
अब मिर्ची के ऊपर सारे मसाले कोट हो गए हैं और यहाँ पर तेल भी ठंडा हो गया है। मिर्ची के अंदर फ्लेवर वाले ये तेल डाल देंगे और जितने भी मसाले हैं सब अच्छे से डाल देंगे। अब अचार को अच्छे से मिक्स कर लें। mirchi ka achar बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। हरी मिर्ची का अचार इस तरीके से आप बनाना बहुत जल्दी बन जाएगा। आप जितना देर रखना चाहे इसे रख सकते हो। अब एक कांच के डब्बे ले लें, अच्छे सूखे हुए उसमें तेल और एक चम्मच नीचे नमक डाल दे। अच्छे से डब्बे में लगा दे हिला करके। अचार को डब्बे के अंदर डाल लें और स्पून की सहायता से इसे दबाते रहें। इसमें जो तेल है नींबू का रस है ऊपर आ जाएगा और अचार घुलना शुरू हो जाएगा। अचार में देर नहीं लगेगा, बनाइए और बनाते बनाते खाना शुरू कीजिए। तो इस तरीके से mirchi ka achar बनाना और कैसे लगे अपने विचार कमेंट बॉक्स में शेयर करना।